हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल ब्यूटी सिक्रेट सिंदी में मैं आपकी दोस्त नेरा गुपता कैसे हैं आप सभी दोस्तों अगर आपकी त्वचा रुखी है और आप इसकी देख बाल में लापरवाही करते हैं तो हो सकता है कि उम्र से पहले आपकी दोचा बुड़ी नजर आने लगें मोसम बदलने धूप में रहने साबुन का अधिक इस्तिमाल करने आधिक कुछ कारण है जिससे आपकी दोचा रुखी और बेजान हो सकती है कुछ लोगों की दोचा अनुश्वातिक भी ड्राय होती ह और ड्राय स्किन वाले लोगों के चहरे पर जूर्या बहुत जल्दी पढ़ जाती है ऐसे में इस तरह के स्किन वाले लोगों को ज़्यादा ध्यान रखने की जरूरत होती है हाला कि बाजार में बहुत सी क्रीम और लोशन मिलते हैं जो रुखी त्वचा के टीटमेंट का बाता करते हैं लेकिन कई बार इनका इस्तिमाल आपकी स्किन को और भी ज्यादा हानी पहुचा सकता है इसलिए हम आज आपके लिए ऐसे दो बहुती खास फेस पैक लेकर आए हैं जो कि आपकी स्किन को जरूरी नमी प्रदान करके आपकी स्किन को ग्लॉइंग और सॉफ्ट बना देगा सब्सक्राइब कीजिए ब्यूटी सिक्रीट हिंदी यूट्यूब चैनल को और साथ ही में दियेगे वैल आइकन को भी दबाईए और पाईए सेहत और खुपसूरती से रिलेटिव यूस्पूल वीडियो तो चलिए शुरू करते हैं पहले फेस पैक से इस फेस पैक को बनाने के लिए आपको एक अच्छे पके हुए आम का एक बड़ा चम्मच गूदा लेकर उसमें आधी चम्मच चीनी मिला लीजिए और आदा चम्मच ओलिव ओल और इन तीनों इंग्लिडिएंट्स को आपस में अच्छे से मिक्स कर इसे अपलाई करने से पहले आप अपने फेस को वाश कर ले और इसके बाद आप इस पैक को अपने फेस पर पीस मिनट तक के लिए लगा कर छोड़ दीजिए फिर अपना चहरा धोले प्याज का फेस पैक फ्रेंट्स रूखी तवचा के लिए प्यास से बना हुआ यह फेस की रस को शहत के साथ मिक्स करें और चहरे पर 10-15 मिनट तक लगा रहने दें और इसके बाद अपने फेस वाश कर ले फ्रेंट्स यह इतना इफेक्टिव है कि इससे बुजरुक व्यक्तियों की तवचा को भी जूरिया से राहत मिल जाएगी तो दोस्तों यह थी आज की ड् अमीद करती हूं कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक और शेयर कीजिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही देगे बैल आइकन पर भी क्लिक कीजिए जिससे आपको हमारे चैनल की कोई भी वीडियो मिसना हो यदि है तो आप उससे कमेंट करके पूछ सकते हैं स्क्रीन पर दी गए वीडियो को भी देखे और थैंक्स पर वाचिंग ओवर वीडियो टेक केर एंड बाई